हेलो, नमस्कार दोस्तों, आप कैसे हैं? आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel ssc academy में। ssc academy में आपका स्वागत है। तो चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन पे। तो सबसे पहले आपको बता दें, <clears throat> channel पे अगर आप नए हैं तो कृपया चैनल को क्या करें, सब्सक्राइब करें और वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर करें। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन जो आपका है, क्वेश्चन नंबर 26 बोल रहा है, तारों के मध्य दूरी ज्ञात करने की इकाई है। ठीक है, तारों के मध्य दूरी ज्ञात करने की इकाई क्या है? ऑप्शन ए जो आपका है वह है स्टीलर मील, ऑप्शन बी है कॉस्मिक किलोमीटर, ऑप्शन सी है गैलेक्सिक इकाई, गैलेक्टिक इकाई और ऑप्शन डी है प्रकाश वर्ष। तो तारों के बीच दूरी मापने की जो इकाई है वह आपका क्या है? प्रकाश वर्ष है। क्या है आपका? प्रकाश वर्ष। ठीक है, तो आपको कमेंट में बताना है कि प्रकाश वर्ष बराबर कितनी दूरी होती है, एक प्रकाश वर्ष बराबर कितनी दूरी होती है, आपको कमेंट में बताना है। ठीक है, एक प्रकाश वर्ष बराबर कितनी दूरी होती है आपको कमेंट में बताना है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका क्या है वह देखिए। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पशु है। तो भारत का राष्ट्रीय पशु ऑप्शन नंबर ए है आपका गाय, ऑप्शन बी है बाघ, ऑप्शन सी है हाथी, ऑप्शन डी है हिरन। तो भारत का राष्ट्रीय पशु आपका क्या है वह है बाघ। भारत का राष्ट्रीय पशु क्या है आपका? बाघ। ठीक है, आपको बताना है भारत का विश्व विरासत पशु, भारत का विरासत पशु क्या है, ये आपको कमेंट में बताना है। आपको बताना है अपने बिहार के संदर्भ में बिहार का राजकीय पशु क्या है। ठीक है, बात समझ गए। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर देखिए 28 बोल रहा है कितने तापमान पर एंजाइम निष्क्रिय हो जाते हैं। ठीक है, तो एंजाइम होता क्या है? एंजाइम जो है आपका, एंजाइम एक प्रकार का केमिकल होता है जो क्या करता है, किसी भी रासायनिक अभिक्रिया को या तो तेज कर सकता है या तो मंद कर सकता है। ठीक है, वो क्या होता है, एंजाइम होता है। ठीक है, तो एंजाइम निष्क्रिय मतलब एंजाइम काम नहीं करेगा। कब करेगा वह देखिए, ऑप्शन नंबर ए है 37 डिग्री सी या ऊपर, 30 डिग्री सी और इससे ऊपर, 40 डिग्री सी और इससे ऊपर, 45 डिग्री सी और इससे ऊपर। तो इसका आंसर होता है 45 डिग्री सी और इससे ऊपर। क्या करेगा, यह काम नहीं करता। ठीक है, बात समझ गए हैं। चलिए आगे चलते हैं।
तो दोस्तों आपके phataphat revision के लिए अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 29, अशुद्ध रक्त हृदय में आता है। देखो ऑप्शन क्या है, दाहिने आलिंद से, बाएं आलिंद में, दाहिने निलय में और बाएं निलय। तो देखिए दोस्तों बता दें आपका जो हृदय होता है वह हृदय क्या होता है, ह्यूमन हृदय चार चेम्बर का होता है, ठीक है। ह्यूमन हृदय किसका होता है, चार चेम्बर का आपका ह्यूमन का क्या होता है, हृदय होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पर एक होता है चेम्बर, यहाँ पर एक होता है चेम्बर, यहाँ पर एक चेम्बर, यहाँ पर एक चेम्बर, ये आपका हृदय हो गया, ठीक है। तो पूरे बॉडी से जो, पूरे बॉडी से जो अशुद्ध रक्त आता है इसमें आता है, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, देखिए ऊपर वाला को बोलते हैं आलिंद, नीचे वाला को बोलते हैं निलय, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका, देखिए जब ऐसे हाथ रखते हैं, हाथ रखते हैं तो जिधर दाहिना है उधर बायां, जिधर बायां है उधर दाहिना होता है, यानी कि उल्टा होता है, ठीक है। तो ये क्या हो गया, तो इधर, इधर वाला बात क्या होगा, दाहिना की बायां। देखिए आप अपने हाथ रख के देखिए तो इधर वाला क्या होगा, इधर होता है बायां, तो इसको हम बोलेंगे दाहिना। तो ये कौन सा है, यह दाहिना आलिंद है, ठीक है। क्या है, दाहिना आलिंद, ठीक है। बात समझ गए हैं, कोई दिक्कत नहीं समझने में, कोई प्रॉब्लम। इस सवाल का आंसर क्या होगा, इस सवाल का आंसर होगा दाहिना आलिंद, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। समझ गए हैं, चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर तीस क्या कह रहा है वह देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीस बोल रहा है एक स्वरित्र द्विभुज का आवर्तकाल zero point zero zero four second है तो उसका आवृत्ति होगा, ठीक है। आवर्तकाल और आवृत्ति में क्या होता है, सीधा संबंध, उल्टा का संबंध होता है, ठीक है। आवर्तकाल आवृत्ति का सीधा उल्टा होता है, ठीक है। तो आवृत्ति एफ बराबर आपका फॉर्मूला जो होगा वह होगा, वह क्या होगा, वन बाय टी। क्या होता है, वन बाय टी। तो वन बाय टी का वैल्यू जब आप रखेंगे तो मतलब एक बटा में आप क्या रखेंगे, एक, एक बटा zero point zero zero four जब इसका सोल्यूशन कीजिएगा तो zero point zero zero four का जब सोल्यूशन आप करेंगे तो देखिए ये ऊपर जाएगा एक हज़ार, नीचे आएगा चार, तो इसका आंसर कितने आने वाला है, तो ढाई सौ आंसर आएगा। कितना आएगा, दो सौ पचास, इसका आंसर आएगा दो सौ पचास एच जेड इस सवाल का आंसर है। ऑप्शन ए है दो सौ एच जेड, ऑप्शन बी है दो सौ पच्चीस, ऑप्शन सी है दो सौ पचास, तो दो सौ पचास इस सवाल का आंसर आएगा। ऑप्शन नंबर सी इस सवाल के आंसर हैं, ठीक है। तो आपको कमेंट में बताना है, ठीक है, कि आवृत्ति का ऐसा ही मात्रक क्या होता है, जो कि आपको दिख ही रहा होगा। आवृत्ति का ऐसा ही मात्रक क्या होता है, एच जेड, ठीक है, हर्ट्ज जिसको बोलते हैं। चलिए आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन पे चलिए। अगला क्वेश्चन आपका देखिए, अगला क्वेश्चन नंबर क्या है? क्वेश्चन नंबर थर्टी वन क्या बोल रहा है? निम्नलिखित में से कौन सी उत्कृष्ट गैस वायुमंडल में नहीं पाई जाती? ठीक है, उत्कृष्ट गैस, उत्कृष्ट गैस का मतलब होता है निष्क्रिय गैस। निष्क्रिय गैस क्या होता है? हीना आके जाना रे। ठीक है, क्या होता है? हीना आके जाना रे, हीना आके जाना रे आपका क्या होता है? निष्क्रिय गैस होता है। तो ही का मतलब होता है हीलियम, ना का मतलब होता है नियॉन, आ का मतलब होता है आर्गन, के का मतलब होता है क्रिप्टन, ठीक है, आके जा, जा का मतलब होता है जेनॉन, और उसके बाद रे का मतलब होता है रेडॉन। ठीक है, आपका जो होता है क्या बोलता है, वायुमंडल में नहीं पाया जाता है, वह वायुमंडल में नहीं पाया जाता, वो कौन सा गैस होता है? वह होता है रेडॉन। वायुमंडल में कौन सा गैस नहीं होता है? रेडॉन वायुमंडल में नहीं पाया जाता है। तो रेडॉन का कहाँ होता है? जब ज्वालामुखी उत्सर्जन होता है उस समय रेडॉन गैस होता है। ठीक है, उस समय कौन सा गैस निकलता है? रेडॉन गैस निकलता है। इस सवाल का आंसर क्या होगा? Option number C. आगे चलते हैं, ठीक है, चलिए आगे अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर बत्तीस बोल रहा है निम्नलिखित कथनों, क्वेश्चन नंबर बत्तीस आपको बोल रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। क्वेश्चन बोल रहा है कि अश्रु ग्रंथि ग्रंथि का क्रियाशील ना होना विटामिन ए की कमी का मुख्य लक्षण है। हाँ, ऐसा लक्षण है। ठीक है, ऑप्शन दो नंबर बोल रहा है, दो नंबर विटामिन बी वन की कमी अपाचन तथा हृदय अपवृद्धि, नहीं ये गलत है। दो नंबर आपका क्या है? गलत है। तीन नंबर बोल रहा है विटामिन सी की कमी मांसपेशियों में पीड़ा का कारण हो सकती है। हाँ बिल्कुल हो सकता है, ये सही बात है। विटामिन डी की कमी कमी मात्रा में सी ए प्लस प्लस अधिक क्षय का कारण हो सकती है। हाँ बिल्कुल ये भी हो सकता है। ठीक है, आपका सही कौन सा हो गया? एक, तीन और चार। किसमें है? ऑप्शन नंबर ए में है। एक और दो तो नहीं, दो तीन चार नहीं, एक तीन और चार। तो इसमें क्या होगा? एक तीन और चार, ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर हुआ, एक तीन और चार। समझ में आ गया? चलिए आगे चलते हैं। दोस्तों यदि आप चैनल पे नए हैं तो कृपया आप चैनल को क्या करें, सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह का वीडियो बार-बार देखने के लिए। ठीक है, तो आपका क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री बोलता है किसी सामान्य व्यक्ति में रक्त संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो बोलता है धमनियों की तुलना में शिराओं की संख्या कम होती है और उनमें हर समय रक्त, शरीर के रक्त का कम मात्रा रहता है। ठीक है, ये बात सही है। ठीक है, रक्त की कुल मात्रा के लगभग सत्तर परसेंट रक्त कोशिकाओं के रूप में होता है, ये गलत बात है। ठीक है, श्वेत रक्त कोशिका केवल लसिका पर्व की बनी होती है, यह भी गलत बात है। रक्त में डब्ल्यू बी सी की तुलना बिंबाणु बिंबाणु अधिक होती है, तो ये भी गलत बात है। तो आपका आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं।
क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखिए, क्वेश्चन नंबर चौंतीस क्या बोल रहा है, एक मिनट। क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखिए, बोलता है रेशम का कीड़ा अपने जीवन चक्र के किस चरण में वाणिज्यिक तंतु फाइबर पैदा करता है। ठीक है, देखिए एक होता है अंडा, एक होता है डिंबक, एक होता है कोशिका, एक पूर्ण कीट। ठीक है, तो यह जो होता है यह डिंबक, डिंबक के अवस्था में जब रहता है यही इस समय क्या करता है, फाइबर पैदा करता है। इस सवाल का आंसर क्या होगा, डिंबक। समझ गए हैं। चलिए आगे चलते हैं। आपको कमेंट में बताना है कि रेशम के पालन को, ठीक है, कौन सा कहा जाता है, रेशम पालन को क्या कहा जाता है, ये आपको क्वेश्चन, अ, कमेंट में लिख के बताना है। रेशम कीट पालन को क्या कहते हैं। आगे चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन बोल रहा है इनमें से 35 नंबर, इनमें से कोलाइड नहीं है। देखिए ऑप्शन ए है दूध, ऑप्शन बी है खून, ऑप्शन सी है आपका आइसक्रीम, ऑप्शन डी है आपका शहद। तो कौन इसमें से कोलाइड नहीं है? देखिए दूध भी कोलाइड का उदाहरण है, खून भी कोलाइड का उदाहरण है, शहद भी कोलाइड का उदाहरण है। तो आपका जो, अ, क्या है, आइसक्रीम बच गया क्या, आइसक्रीम सी, यह आपका आंसर हो गया। यह कोलाइड का उदाहरण नहीं है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर है। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन एक क्या बोलता है? क्वेश्चन एक बोलता है सूची एक और सूची दो को सुमेलित कीजिए ताकि सूचियों के नीचे दिए कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर को चुनिए। ठीक है, देखिए इधर दिया हुआ समस्थानिक और इधर दिया हुआ कुछ बीमारी के नाम। ठीक है, तो देखिए आपको क्या करना है, मतलब कि आर्सेनिक का उपयोग किसके लिए किया जाता है, कोबाल्ट का उपयोग किसके लिए किया जाता है, और आयोडीन 131 का उपयोग किसके लिए किया जाता है, और सोडियम 24 का उपयोग किसके लिए किया जाता है। ठीक है, तो आपको बता दें कि कोबाल्ट 60 का उपयोग कैंसर के लिए किया जाता है। ठीक है, कोबाल्ट 60 का उपयोग कैंसर के लिए किया जाता है। देखिए बी का 4 से मिलान, देखिए ऑप्शन में ढूंढिए, ए में 1 है, बी में 2 है, तो ये नहीं हो सकता है, पहला ऑप्शन गलत। ठीक है, आ, इसमें ए में 4 है तो गलत, हाँ सी में, बी में, सी नंबर में देखिए बी में 4 है तो आपका आंसर सी हो जाएगा। आपको एक बार सब मिला देते हैं। ठीक है, देखिए ये हो गया, तो आपका क्या है, ए का 3 है, तो आर्सेनिक किसका पता लगाता है, ट्यूमर का पता लगाता है। ठीक है, बी का 4 हो गया, सी का 1 है। देखिए कोबा आयोडीन 131 किसका, थायराइड ग्रंथि का सक्रिय का पता लगाता है। सोडियम किसका पता लगाता है, रक्त का व्यतिक्रम। ठीक है, रक्त के कोई प्रॉब्लम होता है तो उसमें आपको याद करना है। तो देखिए आर्सेनिक किसका प्रयोग करता है, ट्यूमर पता लगा। कोबाल्ट 60 का प्रयोग कहाँ होता है, कैंसर के इलाज में। आयोडीन 131 का उपयोग थायराइड ग्रंथि की में यूज होता है, और सोडियम 24 का उपयोग किसमें होता है, सोडियम 24 का उपयोग रक्त व्यतिक्रम में होता है। बात समझ गया, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर है। चलिए आगे चलते हैं।
चलिए क्वेश्चन आ गया। क्वेश्चन बोल रहा एक नैनो सेकेंड में होते हैं। नैनो देखिए आपको पढ़ाया गया था milli micro nano pico femto atto, ऐसा पढ़ाया गया था। तो आपको पता है, ठीक है, मिली माइक्रो, मिली का मतलब होता है दस पर पावर माइनस तीन, ऐसे ही माइक्रो का मतलब होता है दस पर पावर माइनस छः, नैनो का मतलब होता है दस पर पावर माइनस नौ, ठीक है। तो नैनो सेकेंड बोला है तो दस पर पावर कितना होना चाहिए, माइनस नौ। ऑप्शन ए है दस पर पावर माइनस चार नहीं होगा, ऑप्शन बी दस पावर प्लस नौ यह भी नहीं होगा, दस पावर माइनस तीन नहीं होगा, दस पावर माइनस नौ इस सवाल का आंसर है ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर हुआ, ठीक है। तो बात आ गया समझ में, कोई प्रॉब्लम कोई परेशानी नहीं है, आगे चलते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर अड़तीस बोल रहा है रंगीन टेलीविज़न में प्रयुक्त होने वाले रंग होते हैं। देखिए आपका क्वेश्चन क्या है, रिपीट हो रहा है। क्वेश्चन आपका क्या हो रहा है, रिपीट हो रहा है। पिछले वीडियो में भी ये क्वेश्चन आपको मिला था। रंगीन टेलीविज़न में प्राइमरी कलर का यूज होता है, हिंदी बोले तो प्राथमिक कलर, कौन सा, प्राथमिक रंग का यूज होता है, ठीक है। प्राथमिक रंग कौन सा होता है, लाल, हरा और नीला। क्या होता है, लाल, हरा और नीला। ऑप्शन ए में है लाल, हरा, नीला। ऑप्शन बी में लाल, नीला, पीला, पीला नहीं होता है। ऑप्शन सी में पीला है, ऑप्शन डी में काला है, तो ये सब नहीं होता है। तो ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर हुआ, समझ गए, ठीक है। आपको कमेंट में द्वितीयक रंग बताना है, द्वितीयक रंग क्या-क्या होता है ये आपको बताना है, ठीक है। और आपको बता दें, जैसे कलर टीवी की बात हुआ, आपको बोलेंगे प्रिंटर, जो प्रिंट आप लोग करवाते हैं कलर प्रिंटर, उसमें कौन सा कलर भरा जाता है, यह भी आप हमको कमेंट में बताएंगे, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपका क्या है, क्वेश्चन नंबर उनचालीस। तो दोस्तों यदि आप चैनल पे नए हैं तो कृपया चैनल को क्या करें, सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर से ज़रूर कीजिए, ठीक है। आपके सपोर्ट से ही चैनल चल पाएगा, आप कृपया सपोर्ट कीजिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन क्या बोलता है, प्रकाश की चाल सबसे पहले ज्ञात की थी। प्रकाश की चाल किसने ज्ञात की थी? प्रकाश की चाल ऑप्शन ए है एडिसन, ऑप्शन बी है रोमर, ऑप्शन सी है फैराडे, ऑप्शन डी है वेयर। तो प्रकाश की चाल जो ज्ञात किए थे वह किए थे रोमर। क्या ज्ञात किए थे? रोमर ने प्रकाश की चाल ज्ञात किए थे। आपको बताना प्रकाश की चाल कितना होता है, कमेंट में बताना है। तो प्रकाश की चाल कितना होता है सिर्फ नहीं बताना, आपको बताना है प्रकाश की चाल वाटर में कितना होता है, प्रकाश की चाल क्या बोलते हैं कांच में कितना होता है, प्रकाश की चाल वायु में कितना होता है, तीनों आपको बताना। ओके चलिए आगे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन बोल रहा है पराश्रव्य तरंगों की आवृत्ति होती है, ठीक है। पराश्रव्य तरंग, पराश्रव्य तरंग का मतलब होता है हम लोग जिसको नहीं सुन सकते, ठीक है। तो मनुष्य किसको सुन सकता है? मनुष्य सुन सकता है ट्वेंटी एच जेड से लेकर ट्वेंटी थाउजेंड एच जेड तक, ठीक है। ट्वेंटी थाउजेंड एच जेड तक ही मनुष्य क्या कर सकता है? सुन सकता है। इससे ऊपर भी नहीं सुन सकता, इससे कम भी नहीं सुन सकता। तो पराश्रव्य तरंग का मतलब क्या हुआ? बीस हज़ार एच जेड से अधिक, बीस हज़ार एच जेड से अधिक को हम लोग नहीं सुन सकते हैं, बीस से कम भी नहीं सुन सकते। बीस से कम को बोलते हैं अश्रव्य तरंग। आपको ऑप्शन में बताना है बीस हज़ार से अधिक यानी कि पराश्रव्य तरंगे कौन कौन सुन सकता है, आपको पिछले वीडियो में बताया गया है, ठीक है। आप कमेंट में आप लिखेंगे। ऑप्शन नंबर ए इस सवाल का आंसर हो गया। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन नंबर आ गया है आपका फोर्टी वन। यदि किसी सरल लोलक की लंबाई चार प्रतिशत बढ़ा दी जाए तो उसका आवर्तकाल क्या होगा, ठीक है। तो सरल लोलक की आवर्त लंबाई, आपके लिए आवर्तकाल का फॉर्मूला क्या होता है? आवर्तकाल का फॉर्मूला देखिए हर बार आ रहा है, ये क्वेश्चन रिपीट हो रहा है। टी बराबर जो होता है, टी बराबर होता है टू पाई और root under L by G होता है, ठीक है। देखिए रूट के अंदर एल है, तो लंबाई अगर दो प्रतिशत बढ़ा देंगे, चार प्रतिशत उसका रूट लेंगे तो दो आएगा, तो आपका आंसर क्या होगा? दो प्रतिशत क्या होगा? बढ़ जाएगा, ठीक है। ऑप्शन ए क्या है? दो प्रतिशत बढ़ जाएगा, ऑप्शन बी है दो प्रतिशत घट जाएगा, ऑप्शन सी चार प्रतिशत बढ़ जाएगा, ऑप्शन डी अपरिवर्तित रहेगा। इस सवाल का आंसर क्या होगा? दो प्रतिशत बढ़ जाएगा। समझ के बाद कहीं कोई दिक्कत परेशानी, यदि आपको किसी प्रकार का डाउट बुझाए आप कमेंट कीजिए, आपका जवाब कमेंट में दिया जाएगा। आप कमेंट में किसी प्रकार का क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं, आपका जवाब दिया जाएगा। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू देखिए, बोलता है किसी पेंडुलम की लंबाई दुगुनी कर देने पर उसका आवर्तकाल। फिर से देखिए लोलक बोले पेंडुलम बोले एक ही बात होता है, ठीक है। तो फिर से आपको क्या होता है, देखिए टी बराबर क्या होता है, टू पाई रूट अंडर क्या होता है, L by G, L by G होता है। तो इसमें क्या बोलता है, इसकी लंबाई को दो गुना कर दे, दो गुना कर दे, रूट के अंदर है तो क्या आंसर हो जाएगा, रूट टू गुना बढ़ जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इस सवाल का आंसर है। ऑप्शन ए है चार गुना बढ़ जाएगा, ऑप्शन दो है दो गुना बढ़ जाएगा, ऑप्शन सी है वही रहेगा, तो रूट टू गुना बढ़ जाएगा। आपका आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए। अगला क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन बोल रहा है कि दूरदृष्टि दोष हाइपरमेट्रोपिया से पीड़ित व्यक्ति को क्या होगा? दूर की वस्तु नहीं दिखाई देगी, निकट की वस्तुएं नहीं दिखाई देगी, वस्तुएं तिरछी दिखाई देगी, वस्तुएं उल्टी दिखाई देगी, ठीक है। आपको बता दें कि हाई जिस व्यक्ति को दूरदृष्टि होता है, तो दूरदृष्टि की बात करते हैं तो व्यक्ति को दूर का दिखता है, ठीक है, यानी कि जो भी दोष होता है वही उनको दिखता है, यानी कि दूर का दिखता है तो कौन सा नहीं दिखेगा, तो निकट की वस्तु नहीं दिखेगा, ठीक है। ऑप्शन ए है दूर की वस्तु नहीं दिखेगा, गलत बात है। ऑप्शन बी है निकट की वस्तु नहीं दिखेगा, ये सही बात है। ऑप्शन सी वस्तु तिरछी, अब ऑप्शन डी है वस्तु उल्टी, ऐसा कोनो बात नहीं। अब आपको क्या करना है, कमेंट में बताना है कि दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति को कौन सा लेंस लगाकर ठीक किया जा सकता है, ठीक है। दूरदृष्टि दोष वाले व्यक्ति को कौन सा लेंस लगाकर ठीक किया जा सकता है, कमेंट में आपको बताना है इसका आंसर, ठीक है। गाइज आपको यदि क्वेश्चन अच्छा लग रहा है तो कृपया लाइक जरूर बटन दबाइएगा, ठीक है। लाइक बटन दबाने से आपको मोटिवेशन मिलता है, वीडियो प्रमोट होता है, सो इसलिए आप लोग लाइक जरूर कीजिए। चलिए क्वेश्चन है चौवालीस, अस्थाई चुंबक बनाए जाते हैं। देखिए फिर से ये क्वेश्चन रिपीट हुआ, अस्थाई चुंबक किसके बनाए जाते हैं, परमानेंट मैग्नेट किसके बनाए जाते हैं। तो ऑप्शन ए है इस्पात के, <coughs> ऑप्शन बी आपका है नरम लोहे के, ऑप्शन ए क्या है इस्पात के, ऑप्शन बी है नरम लोहे के, ऑप्शन सी है तांबे के, ऑप्शन डी है एल्यूमिनियम के, ठीक है। तो आपका ऑप्शन ए क्या है इस्पात के। अस्थायी चुंबक किसके बनाए जाते हैं, इस्पात के बनाए जाते हैं। आपको बताना है कमेंट में कि अस्थायी चुंबक किसके बनाए जाते हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 45 देखिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 45 क्या बोलता है, पूर्ण सूर्य ग्रहण का अधिकतम समय है। तो पूर्ण सूर्य ग्रहण सबसे पहले आपको बता दें सूर्य ग्रहण किस दिन होता है, यह आपको कमेंट में बताना है, ठीक है। सूर्य ग्रहण किस दिन होता है कमेंट में बताना है। और आपको कमेंट में यह भी बताना है कि सूर्य ग्रहण लगने की स्थिति में कौन कहाँ पर रहेगा, सन और अर्थ और मून, ठीक है। ये तीनों किस स्थिति में रहेगा, कौन कहाँ पर रहेगा, कौन बीच में रहेगा, कौन बगल में रहेगा, ये आपको कमेंट में बताना है। सूर्य ग्रहण की स्थिति में कौन सा क्या रहेगा, ठीक है। तो ऑप्शन ए आपका जो बोल रहा है वह बोल रहा है 600 सेकेंड, ऑप्शन बी बोल रहा है 500 सेकेंड, ठीक है। और ऑप्शन सी आपका जो बोल रहा है वह बोल रहा है 460 सेकेंड, ऑप्शन डी आपका क्या बोल रहा है 250 सेकेंड। तो पूर्ण सूर्य ग्रहण जो लगता है उसका अधिकतम समय हो सकता है 460 सेकेंड। ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर है, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। आपको बताना है कि पूर्ण सूर्य ग्रहण के समय, सूर्य ग्रहण के समय जो सूर्य का पार्ट दिखता है ऐसे करके उसका नाम क्या है, ठीक है। यह भी क्वेश्चन आपके सामने आता है, ठीक है। तो आप समझ गए। चलिए आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन देखिए।
क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स आ गया। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स क्या बोल रहा है वह देखिए, बोलता है लाल कमल का फूल हरे प्रकाश में देखने पर कैसा दिखाई देगा। ऑप्शन ए बोल रहा है सफ़ेद रंग का, ऑप्शन बी बोल रहा है लाल रंग का, ऑप्शन सी बोल रहा है हरे रंग का, ऑप्शन डी बोल रहा है काले रंग का। ठीक है, आपको बता दें इसका एक सामान्य सा ट्रिक है। ठीक है, जोन कलर क्वेश्चन में, ठीक है, क्वेश्चन क्या है लाल, क्वेश्चन लाल है तो इसको हम क्या कर सकते हैं, या तो लाल कलर कलर में देखिए या फिर सफ़ेद कलर में देखिए। ठीक है, दो ही चीज़ में यह अपना रंग दिखाएगा, बाकी कोई भी कलर की बात करेंगे तो वह कैसा दिखेगा, हमेशा और हमेशा काला दिखता है, हमेशा और हमेशा काला। यानी कि जो कलर क्वेश्चन में रहेगा वो कलर दे दे या फिर सफ़ेद दे दे, तब वही कलर उसका आंसर होगा। यानी कि लाल क्वेश्चन में दिया है, लाल में देखना तो भी लाल आंसर होगा, लाल क्वेश्चन में दिया है सफ़ेद में देखना तो भी लाल उसका आंसर। लेकिन इसके अलावे कुछ भी दे दिया तो हमेशा आपको जवाब में क्या देना, काले रंग का दिखेगा। क्या दिखेगा, काले रंग का। अलग क्वेश्चन दे दिया का, देखिए यहाँ क्वेश्चन में दिया है लाल, अब पूछ रहा हरा में देखने के लिए, तो इसका आंसर क्या होगा, काला होगा। बात समझ गए, एक बार में इसका जवाब दीजिए। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन 47 बोल रहा है प्रत्यावर्ती धारा को दिश धारा में परिवर्तित करता है। प्रत्यावर्ती धारा का मतलब क्या हुआ, एसी, एसी को डीसी में कौन बदलता है, एसी को डीसी में देखिए ऑप्शन क्या है आपका, ऑप्शन ए है डायनेमो द्वारा, ऑप्शन बी है ट्रांसफार्मर द्वारा, ऑप्शन सी है रेक्टिफायर द्वारा, ऑप्शन डी है मोटर द्वारा। देखिए आपको पता है डायनेमो क्या करता है, डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, ऐसा काम करता है। तो प्रत्यावर्ती धारा डीसी धारा ऐसा नहीं करेगा। ट्रांसफार्मर क्या करता है, एसी को क्या करता है, वोल्टेज को बढ़ाता और घटाता है। रेक्टिफायर, रेक्टिफायर जो है यह आपका क्या है, यही क्या करता है, प्रत्यावर्ती धारा को डीसी धारा में बदलता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर। मोटर क्या होता है, मोटर यांत्रिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा को क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा में बदलता है। ठीक है, बात समझ में आ गया। चलिए अगले क्वेश्चन पे, अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 48 बोल रहा है हाइड्रोजन में समस्थानिक की संख्या होती है। तो हाइड्रोजन में समस्थानिक संख्या ऑप्शन ए है पाँच, ऑप्शन बी है सात, ऑप्शन सी है आपका आपका दो, ऑप्शन डी है आपका तीन। तो हाइड्रोजन में समस्थानिक की संख्या होती है तीन। ठीक है, वह क्या क्या होता है, वह आपका होता है वन एच वन, फिर से होता है वन एच टू, ठीक है, फिर से होता है वन एच थ्री।
one H three. तो इसका नाम क्या होता है? इसका नाम होता है प्रोटियम, इसका नाम होता है ड्यूटेरियम, इसका नाम होता है ट्राइटियम। हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं, ठीक है। तो समस्थानिक किसको बोलते हैं? देखिए ये नीचे में क्या है वन, यहाँ भी क्या है वन, यहाँ नीचे वाला है एटॉमिक नंबर यानी कि परमाणु संख्या, जिसका परमाणु संख्या समान होता है उसको बोलते हैं समस्थानिक, लेकिन द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न। देखिए यहाँ पर एक है, यहाँ पर दो है, यहाँ पर तीन है, ठीक है, यहाँ पर आपका क्या है तीन है। तो द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न है और परमाणु संख्या सेम है, इसको हम क्या बोलते हैं समस्थानिक। वैसे ही क्या होता है, किसी का द्रव्यमान संख्या समान परमाणु संख्या अलग अलग होता है उसको बोलते हैं समभारिक, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला question number twenty nine. Question number twenty nine क्या बोलता है? <coughs> आधुनिक आवर्त सारणी आधारित है। ऑप्शन ए है अणुभार, ऑप्शन बी है परमाणु भार, ऑप्शन सी है परमाणु क्रमांक, ऑप्शन डी है न्यूट्रॉन पर, ठीक है। तो सबसे पहले आपको बताना है कमेंट में आधुनिक आवर्त सारणी किसने दिया, ठीक है। आधुनिक आवर्त सारणी की बात करेगा किसने दिया, हम आपको बता देते हैं कि आवर्त सारणी किसने दिया। तो आवर्त सारणी दिया है मेंडलीफ ने। आवर्त सारणी किसने दिया? मेंडलीफ ने, ठीक है। तो खाली आपको आवर्त सारणी बोले तो इसका आंसर होगा मेंडलीफ, लेकिन आधुनिक आवर्त सारणी की बात करेगा तो उसका आंसर अलग होता है। आप कृपया कमेंट में इसका आंसर देंगे, ठीक है। और आप यह भी बताएंगे कि मेंडलीफ का आवर्त सारणी की किस पर आधारित था और आपको पूछा गया आधुनिक आवर्त सारणी किस पर आधारित है, तो उसका तो आंसर क्या होगा, आधुनिक आवर्त सारणी परमाणु क्रमांक पर आधारित है। ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलते हैं आगे। दोस्तों यदि आप चैनल पे नए हैं कृपया चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पचास बोल रहा है कि सामान्य जीवन में प्रयोग की जाने वाली निम्न धातुओं में से कौन सा मिश्र धातु नहीं है, ठीक है। तो मिश्र धातु ऑप्शन नंबर ए क्या है स्टील, ऑप्शन नंबर बी क्या है ब्रॉन्ज, ऑप्शन नंबर सी क्या है ब्रास, ऑप्शन नंबर डी क्या है तांबा, ठीक है। स्टील देखिए, स्टील क्या होता है, लोहा में जब हम क्या मिला देते हैं, कार्बन मिलाते हैं, तो यह बनता है आपका स्टील। ब्रोंज, ब्रोंज मतलब कांसा होता है, ठीक है। यह क्या होता है C U plus S N होता है, क्या होता है C U plus S N मिलाते हैं क्या बनता है कांसा। ब्रास क्या होता है, ब्रास मतलब पीतल होता है, C U plus Z N जब मिलाते हैं तब ये क्या होता है ब्रास बनता है। लेकिन तांबा बेचारा क्या होता है, तांबा सी यू होता है, मतलब कि यह अकेला है, तो अकेला मतलब मिश्र धातु नहीं है। आपका आंसर क्या हो गया, आपका आंसर हो गया डी नंबर तांबा, ठीक है। तो दोस्तों आपका ये पचास क्वेश्चन कंप्लीट होता है। तो इसके लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग, आपने वीडियो को पूरा पूरा देखा, इसके लिए thank you. Have a nice day, bye bye.